हलो फ्रेंज वेल्कम डू मैं चैनल हेर सिलुशन वीडियो तो जो लोग मेरे चैनल पे नए आ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का इकन दबाएं ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालू उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए तो आज हम करने वाले हैं केराटी जिन लोगों को नहीं पता हमने ओल्मोस्ट टू फिफ्टी वीडियो अपलोड कर दी हैं अपने चैनल पे 250 वीडियो पर ये आप लोगों की वज़े से ही पॉसिबल हुए है विकॉज हम यहां तक पहुंच पाएं इतने जादा सब्सक्राइबर हमें मिल पाएं और हर एक टॉपिक के ओपर हमने वीडियो बना डाला है तो जो भी नए टॉपिक आपको लगता है कि छूट गए हैं तो प्लीज वो टॉपिक के ओपर वीडियो के लिए हमें सुजेशन दें तो हम उसके ओपर भी वीडियो बनाएं तो आज जो वीडियो है उसका में मोटो है आपको दिखाने का कि आप कैसे एप्लिकेशन करोगे और क्या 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 करना होता है केरटीन में तो सबसे पहले हम कर रहे हैं यहाँ पे इन बालों को ब्लो ड्राइए 80% ड्राइए कर लेना है बालों को जैसे ही बाल सूख जाएंगे उसके बाद हम जो है डी फैबुलेस एक ब्रैंड है हमारे पास जिसका हम कैरटीन यूज करते हैं वो कैरटीन प्रोडक्ट जो है अपने बाल में डालके इसमें अपलाई करना शुरू करेंगे जैसे ही ब्लो ड्राइ हो जाता है तो हमने इसमें पहले कलर किया हुआ है इनी हेर में तो कलर का रिजल्ट आप देख रहे हो और इनको जो डैमिज हेर है वो और ना हो because इनके पहले बालों में bleach किया हुआ था तो वो ना दिखें तो अभी हमको इसमें केराटीन करना है तो केराटीन करने के लिए हम बालों में sectioning कर लेंगे और फिर उसके बाद केराटीन application शुरू करेंगे तो यहाँ पे color जो है पूरी तरह covered हो चुके हैं hair हमने लिया था यहाँ पे 5.6 with number 4 और 5 base color ताकि gray coverage हो जाए उनका gray coverage भी हो गया पूरा उनके blonde hair थे highlights वो भी cover हो गया है और पूरे बालों का color भी change हो गया है तो यह color की video मैंने already upload की हुई या आप देख सकते हो जाके तो यहाँ पे मैंने 4 sectioning start किया है जिसमें मैं application करना start करूंगा section by section मुझे सारे बालों में लगा देना है keratin product अब देखिएगा ध्यान से roots पे नहीं लगाना है roots से मैंने छोड़ देना है उसी तरीके से मुझे अच्छे से application करना है सारे बालों में अच्छे से apply करिए जो कि आपका product है keratin product जो कि हमने लिया है defabulous brand का तो हमने तीन जगा पे tap किया है brush को और लगाना शुरू किया है ताकि सारे बालों में अच्छे से जो हमारा keratin product है वो अच्छे से लग पाए अब देख रहे हो हम अच्छे से पूरे बालों में keratin product लगा रहे है अभी आ जाते हैं उसके उपर वाले section में सारे sectioning में इसी तरीके से हमें keratin product लगाना है और मैं आपको बोल दूँ जिन लोगों ने अभी तक वीडियो के नीचे एक line दी ये yellow color की उसमें लिखा हुआ है middle में Instagram, Facebook और TikTok इन तीनों पे हमारा account है उसका नाम है Hair Solution पेज बने हुए तो आप उन पेज को like कर सकते हैं follow कर सकते हैं because उसमें हम काफी सारी updates देते रहते हैं कि चाहे हम videos upload करें उसके बारे में हम बताते रहते हैं TikTok पे हम नए नए transformation की videos डालते रहते हैं और Instagram पे आप इसलिए follow कर सकते हो क्योंकि आप हम से chat कर सकते हैं कोई भी doubt है आप वहाँ पे clear कर सकते हो और एक हमारा second channel है जिसका नाम है current life आप जाएंगे देखेंगे तो उसको भी जाके please subscribe कर लें क्योंकि उस पे भी हम videos अपलोड करते रहते हैं नहीं नहीं तो यहाँ पे section by section मुझे product लगा लेना है अच्छे से ध्यान से पूरे बालों में अच्छे से product लगना चाहिए roots पे नहीं लगाना है मैं बार बार बोल रहा हूँ जितने भी बालों छोटे हूँ बड़े हूँ सब पे product लगा दें आप ऐसा नहीं है कि कोई बाल छूटना चाहिए रहना नहीं चाहिए लगाते वक्त कोई problem नहीं आएगी actually इसका एक जो smoke निकलता है जब आप iron करते हो तब problem आती है तो इसको ध्यान रखना चाहिए तब आपको कि बिल्कुल ध्यान से कुछ लोगों ने अभी product निकाले हैं like मतलब उनको नाम दे दिया है ऐसा कि Botox treatment मैंने अभी देखा मतलब क्योंकि मुझे देखने से पता लग गया कि जो बोटक्स treatment है उसमें already उन्होंने क्या किया हुआ है same procedure है जैसे keratin का procedure है वैसे ही Botox का procedure है but the thing is product अलग है जो brand अलग-अलग brand बना रहे हैं वो भी बालों को healthy करने के लिए product बना रहे है तो अगर आपको बोटक्स का वीडियो देखना है तो प्लीज बताएं उसके ओपर भी वीडियो बनाया जाएगा तो यहां पर section by section हम product लगा रहे हैं एक चीज़ और जिन लोगों ने अभी तक मिरे चैनल को join नहीं किया है joining में क्या होता है हम लोग जो live classes लेते हैं उसके notes रहते हैं तो वो आपको provide करवाई जाते हैं जब आप हमें join कर लेते हो तो join करने के लिए आपको हमारे दिये हुए number पे call करना पड़ता है तो अगर आप call करेंगे तो आपको clear हो जाएगा कि आपने join कर लिया है कुछ particular amount आपको pay करना पड़ेगा पे करने के बाद जो भी हम live classes लेते हैं लोरियल, वेला, मैट्रिक्स, शौसकॉफ next future में हम सोच रहे हैं मैट्रिक्स और शौसकॉफ की classes लेने का तो जिन लोगों को भी join करना है वो please हमें call करें और join कर लें ताकि जो भी benefits हैं वो ले पाएं हमारे channel पे notes उनको मिल पाएं जिनको clear नहीं है हम notes भी उनको provide करवाएंगे तो आज हम कर रहे हैं केराटीन पूरे बालों में पड़क लगा रहे हैं second एक और application चल रहा हमारा other side वहां भी केराटीन कर रहे हैं हम वो short hair में है यहां पे long hair में है इनका time almost हो चुका है time होने के बाद मुझे क्या करना है इसमें 35 मिनिट हो गए है because color लगा हुआ है colored hair पे मैं timing कम रखता हूँ और virgin hair पे हम timing जादा रखते हैं तो total हमने रखा है 35 मिनिट उसके बाद मैंने dryer करना शुरू कर दिया है जो product है उसको सुखाना शुरू कर दिया है सुखाने के बाद हम इसमें जैसे ही 80% dry हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें करेंगे ironing तो मैं gloves पहनना बहुत ज़रूरी है जब भी आप ऐसा keratin product लगा हुआ बालों में और dryer कर रहे हो तो प्लीज आप अपने ऐसे ही हाथों से dryer ना करें क्योंकि वह जो product है काफी harmful रहता है और इवन जब हम iron करेंगे तो inhale करने में भी problem होगी वह धुआ भी अंदर जाता है तो इसलिए mask पहने जब भी ऐसा हो मैं section by section लेके इसमें dryer करना start करूँगा जैसे ही dryer हो जाएगा देखिए मैं हर एक बाल सुखा रहा हूँ बट 80% तक सुखा रहा हूँ ताकि जब मैं iron लगाँ तो वह एकदम से बाल जले नहीं अच्छे से सुखाना चाहिए बाल अच्छे से सूख जाने चाहिए जब तक बाल सूख रहे हैं एक चीज़ मैं और बोलना चाहता हूँ जिन लोगों ने भी कोई product अगर buy करना है जो मैं use करता हूँ यहाँ पर चाहिए dryer है, scissor comb, chemicals, color tubes, smoothening, blonder, dryer, cutting sheets, scissor, comb, clips कुछ भी buy करना है तो आप please मेरे वीडियो की निक्षे description box में जाएं, वहाँ लिंक दिया हूए हमने हर एक चीज़ के scissor जो मैं use करता हूँ, उसके भी लिंक्स है dryer, everything जो भी मैं use करता हूँ, उन सब के लिंक्स दिया हैं, वो आप जाके खरी सकते हो online क्योंकि वो काफी discounted rate देंगे अगर आप मेरे link पे के थूँ जाओगे तो, वसमें कुछ particular discount है जो आपको मिलेगा इसलिए मैंने reference डाले हूँ है, आप खरी सकते हो जाके online और मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा, अभी हम postpone का, I mean date change कर रहे हैं, seminar का जो आमदाबाद में था 9-10 तारीक का था, but the thing is, वहाँ पे अभी राखी season है, तो सब लोग busy है, मेरी सबसे बाहत हुई, जो मेरे students है तो हम उसको postpone कर रहे हैं, 1920 तारीक को, जो कि Monday Tuesday आता है, और वहाँ पे almost 15 लोग हो चुकिया मेरे पास अगर जादा नई भी होते हैं, तो हम 15 लोगों को लेके ही सेमिनार करने वाले, workshop करने वाले, workshop में मैं कैरेटीन सिखाने वाला हूँ, color highlight सिखाने वाला हूँ, advance haircut सिखाने वाला हूँ, तो जिनको भी सिखना है, please वो call करके अपना seat book करवा सकती है तो बालो को अच्छे से सुखा रहे हैं हम, तो बालो को सुखा रहे हैं हम, जैसे ही बाल ट्राई हो जाएंगे, उसके बाद हम करेंगे, जैसे ही बाल ट्राई हो जाएंगे, उसके बाद हम करेंगे, ironing आज हमारे पास दो केराटीन चल रहे हैं एक लेफ साइड में एक राइट से चेर पे दोनों पे केराटीन चल रहा है तो मैंने मास्क दिया है क्लाइंट को पहनने के लिए क्योंकि इसका जो स्मोक रहता है वो काफी एफेक्टिव है काफी खराब करता है आपको अगर आप इनहेल करते हो मैंने खुद ने मास्क पहन लिया तो मास्क पहनने से प्रॉब्लम नहीं होती है हमने बेबी लिस कारण लिया है इसका टेंपरिचर रखा है मैंने 180 आप ज्यादा टेंपरिचर रखोगे तो भी खराब है बालों के लिए तो हमने 180 टेंपरिचर रखा है 230 नहीं रखा विकोज अगर आप 230 टेंपरिचर रखते हो ना उससे जो प्रोड़क्ट है सारा जल जाएगा और हमें क्या करना है उसको स्टील करना है बालों के अंदर जाके कि वो वहीं पे बालों के अंदर चला जाए और सील हो जाए उसी तरीके से हम कर रहे हैं सेक्शन बैस सेक्शन आइनिंग keep after 24 hours हमें करना है Hair wash एनका और वो भी करना है जो हमारे पास सलफर फ्री शेंपू आते है पैरबेन फ्री शेंपू आते हैं वो शेंपू से ही हमें शेंपू करना है और मास्क यूज़् करना है जो कि मैंने Hair wash ओर डिऑडी में दिखा चुका हूं इसका केराटीन का हेवश कैसे करते हैं जिन लोगों को नहीं पता है वो वीडियो देख लें जाके तो यहाँ पे सेक्शन बाइ सेक्शन मुझे करना है आइनिंग जल्दी ना करें अराम से आइनिंग करें अपना टाइम ले बिकाज यही एक परफेक्ट वे है बालों को अच्छे से परफेक्ट दिखाने का ट्रस्ट मी जैसे ही यह हो जाएगा ना उसके बाद आप देखोगे बालों का लुक जैसे ही वाश करोगे वाश करने के बाद समझ में आएगा कि बाल काफी चेंज हो गए है तो हमने बेबी में इसका आरन लिया है जो की 180 डिगरी पे रखा हुआ है जो बाल डैमेज होते हैं तो आप आरन का टेंपरेचर भी जादा नहीं रख सकते तो इसलिए मैंने 180 पे रखा है वैसे मेरे आरन का टेंपरेचर है 230 तक तो आज का वीडियो अल्मोस्ट यहां तक ही रहने वाला है रिजल्ट आपको दिखाऊंगा बढ़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कर दें शेर कर दें कमेंट सेक्शन में डाल दें केराटीन केराटीन लिख दे कमेंट सेक्षन में प्लीज हैश्टेग कमेंट में हैश्टेग केराटीन और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर दें जो लोग नहीं आ रहे हैं और जो लोग पहले से जुड़े हैं प्लीज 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 मेरी इस वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे देखे कितना जादा शाहिन आ गया बालो में पसंद आया आपको? पसंद आया तो प्लीज लाइक ठोक दे आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बुबाई अल्ला हाफिस नेक्स्ट वीडियो में तक के लिए भीडियो में तक के लिए भीडियो में तक के लिए बुबाई